नमस्कार प्यारे साथियों, कैसे हैं आप सभी? I hope कि आप सब अच्छे और स्वस्थ होंगे। सो फ्रेंड्स, आज का यह वीडियो आप सभी के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है, because आज हम बात करने वाले हैं AIIMS की ओर से लेटेस्ट मेडिकल ऑफिसर जैसी जैसी काफ़ी सारी वैकेंसी के बारे में। सो फ्रेंड्स, यहाँ आप सभी को ऑनलाइन अप्लाई करना है। ऑनलाइन यानी आपको घर बैठे अपने मोबाइल फ़ोन से दोस्तों ईमेल के द्वारा अप्लाई करना है। और इसमें टोटल आपकी चार वैकेंसी आ चुकी है। रजिस्ट्रार की पोस्ट है, डेप्यूटी मेडिकल सुपरिंटेंडेंट की पोस्ट है, ब्लड ट्रांसफ्यूजन ऑफिसर की पोस्ट है और मेडिकल ऑफिसर की पोस्ट है। सो फ्रेंड्स, इन दोनों चारों प्रकार की वैकेंसी में टोटल एक एक वैकेंसी आ चुकी है और आप यहां पर 18 से लेकर 50 साल तक और 21 से लेकर 40 साल तक भी अप्लाई कर सकते हैं, जो कैटेगरी वाइज इन्होंने एज का क्राइटेरिया भी दोस्तों यहाँ पे दे रखा है। सो फ्रेंड्स, बात करें अभी आपकी वैकेंसी के बारे में। दोस्तों ये आपकी सीधी डायरेक्ट सरकारी भर्ती रहने वाली है जो कि AIIMS Bhopal की ओर से आ चुकी है। सो इस वीडियो को आप लास्ट तक जरूर देखिएगा। सो नंबर एक पे आपकी पोस्ट है डेप्यूटी जो रजिस्ट्रार की। यहां दोस्तों आपकी सैलरी दो लाख नौ हजार दो सौ रुपये पर मंथ रखी गई है और एजुकेशन में आपसे यहाँ पे नॉर्मली पोस्ट ग्रेजुएशन मांगा गया है। सो फ्रेंड्स, पोस्ट ग्रेजुएशन के साथ साथ आपके पास जो है चार से पांच साल का एक्सपीरियंस भी होनी चाहिए, तभी दोस्तों आप यहां अप्लाई कर सकते हैं। सो नेक्स्ट आपकी वैकेंसी है डेप्यूटी मेडिकल सुपरिंटेंडेंट की। यहां दोस्तों आपकी सैलरी दो लाख आठ हजार सात सौ रुपये पर मंथ रखी गई है और यहां भी आपसे मेडिकल क्वालिफिकेशंस मांगी गई है, यानी आपके पास जो कोई दो या तीन साल का दोस्तों अगर आपके पास कोई डिग्री या डिप्लोमा है तो आप यहां अप्लाई कर सकते हैं। सो आपकी उम्र यहां पर 18 से लेकर 40 साल के बीच होनी चाहिए। सो नंबर थर्ड पे आपकी पोस्ट है ब्लड ट्रांसफ्यूजन ऑफिसर की। यहां भी दोस्तों आपसे एक जो क्वालिफिकेशन है वो मेडिकल क्वालिफिकेशंस मांगी गई है, यानी अगर आपने मेडिकल में कोई बीएससी वगैरह कर रखी है तो ही दोस्तों आप यहां अप्लाई कर सकते हैं। सो फ्रेंड्स, अगर आप चैनल पे पहली बार विजिट करें और आप चाहते हैं 2024 के अंदर सरकारी गवर्नमेंट नौकरी लगना, तो एक बार इस चैनल को आप अभी सब्सक्राइब कीजिएगा ताकि दोस्तों आपको ऐसे ही सरकारी गवर्नमेंट नौकरी की अपडेट सबसे पहले मिलती रहे। सो नंबर फोर पे आपकी वैकेंसी है मेडिकल ऑफिसर की। यहां दोस्तों आपसे नॉर्मली आयुष जो के अंदर जो है ग्रेजुएशन मांगा गया है। अगर आपने दोस्तों ग्रेजुएशन कर रखा है मेडिकल साइंस के अंदर तो आप यहां अप्लाई कर सकते हैं। आपकी उम्र यहां से 18 से 21 से लेकर 35 साल रखी गई और आपकी एक वैकेंसी यहां पे दोस्तों ओबीसी की आ चुकी है।
सो फ्रेंड्स, यहाँ अप्लाई आपको ईमेल के द्वारा करना है। ये आपके ऑफिशियल ईमेल एड्रेस रखा गया है, recruitment 2022 at the rate A I I M S Bhopal dot E D U dot in. यहाँ दोस्तों 5 जुलाई 2024 से पहले अप्लाई करना है। सो अभी बात करें आपके यहाँ पे फॉर्म फीस के बारे में और आपके अलग प्रोसीजर के बारे में। सो फ्रेंड्स, यहाँ आप जो है ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं और यह आपका ऑफिशियल एड्रेस रखा गया है, the deputy director admin All India Institute of Medical Sciences, first floor, Sardar Vallabh Bhai Patel Bhawan, Saket Nagar, Bhopal. दोस्तों यहाँ भी आप जो फॉर्म भेज सकते हैं और ईमेल के द्वारा भी आप यहाँ अप्लाई कर सकते हैं। सो आपके यहाँ पर फॉर्म फीस दोस्तों केवल ओबीसी, जनरल और ईडब्ल्यूएस कैटेगरी से ली जाएगी, जो कि 2000 रुपये रखी गई है। बाकी दोस्तों एससी, एसटी और वुमेन कैंडिडेट्स है उनके लिए बिल्कुल फ्री यहाँ पे जो फॉर्म आप अप्लाई कर सकते हैं, आपके लिए कोई भी फॉर्म फीस नहीं रखी गई है। और दोस्तों अगर आप रिजर्व कैटेगरी से बिलोंग करते हैं तो कैटेगरी वाइज आपको एज के अंदर यहाँ पे छूट भी मिलने वाली है। सो फ्रेंड्स, यहाँ आपका बिना किसी एग्जाम के द्वारा सिलेक्शन होगा, केवल आपका इंटरव्यू ही रखा गया है। इंटरव्यू के माध्यम से आपका सिलेक्शन होगा, वो भी दोस्तों AIIMS Bhopal में आपका इंटरव्यू होगा और भोपाल में ही दोस्तों आपका जो है जॉब लोकेशन रहने वाला है। सो आज के इस वीडियो को दोस्तों आप लास्ट तक देखने के बाद लाइक जरूर कीजिएगा। और दोस्तों ये आपका ऑफलाइन फॉर्म रखा गया है, अगर आप भोपाल में ऑफलाइन अप्लाई करना चाहते हैं तो दोस्तों आपको इस फॉर्म को भर के वहां पे भेजना होगा, जो कि इन्होंने साफ-साफ यहाँ पे दे रखा है। और प्यारे साथियों, अगर आप अप्लाई करना चाहते हैं तो एक बार इनके पूरे नोटिफिकेशन को आप जरूर रीड कर लीजिएगा, जो हमने हमारे Telegram channel study with HP Swami पे भी डाल रखा है। सो आज के लिए धन्यवाद, मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में एक और बड़ी बम्पर सरकारी भर्ती के साथ।